राहुल गांधी ने एलएसी पर भारत और चीन के सैनिकों के पीछे हटने को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर चीन से डरने का आरोप तो लगा दिया, लेकिन वह ये बात शायद भूल गए कि चीन ने जब भारत की करीब अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर की जमीन कब्जाई थी, उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू ही देश के प्रधानमंत्री थे। हम आपको बता दें कि चीन सेना की जमीनी हकीकत की संबंधी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया कि उन्नीस सौ बासठ के संघर्ष में चीन ने अनाधिकृत तरीके से लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश की करीब अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर भूमि पर कब्जा किया था। इसके अलावा पाकिस्तान ने अनाधिकृत तरीके से पाक अधिकृत कश्मीर में भारत की 5180 वर्ग किलोमीटर भूमि को चीन को दे दिया था। ये जमीन पाकिस्तान ने सीमा समझौते के तहत चीन को सौंपी थी। इस तरह चीन का तैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर से अधिक भारत की जमीन पर अवैध कब्जा है। चीन पूर्वी क्षेत्र में अरुणाचल प्रदेश में करीब नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर भूमि को अपना बता रहा है। भारत ने इस अवैध कब्जे को कभी भी स्वीकार नहीं किया। उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने भारत की अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर जमीन कब्जाई थी तो उस समय जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री थे। उल्लेखनीय है कि अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन और फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन के बीच चीनी सैनिकों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पार करने की खबरें थी। यह इलाका भारतीय सीमा के भीतर था। इन सब के बीच 28 अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को लोकसभा में एक बयान देते हुए जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि पूर्वी और उत्तर पूर्वी लद्दाख में एक बड़ा क्षेत्र है जो व्यवहारिक रूप से निर्जन है। ये पहाड़ी है और यहाँ तक कि घाटियां भी आमतौर पर तेरह हजार फीट से अधिक की ऊंचाई पर हैं। चरवाहे गर्मियों के महीनों में इसका इस्तेमाल पशुओं को चराने के लिए करते हैं। इस क्षेत्र में भारत की कुछ पुलिस चौकियां हैं। वहीं भारत चीन डिसएंगेजमेंट पर दिए गए राहुल गांधी के बयान पर केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि कुंद बुद्धि पप्पू जी के कमाल का कोई रास्ता नहीं है। कहीं और से सुपारी लेकर देश को बदनाम करने के षड्यंत्र और सुरक्षा बलों के मनोबल को तोड़ने की साजिशों में लगे हैं तो उसका कोई इलाज नहीं है। राहुल गांधी के इस सवाल पर कि प्रधानमंत्री मोदी ने भारत की जमीन चीन को क्यों दी, पर गृह राज्य मंत्री किशन रेड्डी ने कहा, कौन जमीन दिया है ये राहुल गांधी के दादा से पूछिए।
जवाहरलाल नेहरू से पूछिए, कौन कायर है, कौन देशभक्त है, देश की जनता जानती है। इसी बीच भाजपा सांसद राकेश सिन्हा ने भी राहुल के बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी का स्तर नीचे गिरता जा रहा है। अगर प्रधानमंत्री कायर हैं तो जवाहरलाल नेहरू क्या थे? कायर कौन है? उन्नीस सौ बासठ में नेहरू ने अड़तीस हजार किलोमीटर जमीन दे दी थी। राहुल गांधी चीन के अघोषित प्रवक्ता बन गए हैं। सदन में रक्षा मंत्री को ठीक से सुनते भी नहीं। उधर केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने कहा कि हमारी सरकार ने आसपास के देशों को जता दिया है कि अगर आप भारत पर वार करेंगे तो भारत भी वार करेगा। राहुल गांधी न समझते हैं और न ही समझने का प्रयास करते हैं। उनमें गंभीरता नहीं है। ये अपरिपक्व बयान है।
I am saying that it is the responsibility of the Prime Minister to protect the territory of this country. The Prime Minister has ceded Indian territory to the Chinese. It is his responsibility to solve that problem. How he does it is his problem, not mine.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.